नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के सभी जिलों में दो दिन तक होगी हल्की बारिश। झारखंड के सभी इलाके में मंगलवार और बुधवार को हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी। इस दौरान कुछ जगहों पर मेघ गर्जन, वज्रपात और ओलावृष्टि की भी संभावना है। राज्य में साइक्लोनिक सर्कुलेशन के प्रभाव से मौसम में आए बदलाव के बीच सोमवार और मंगलवार को उत्तर पश्चिम एवं मध्य भाग के डाल्टनगंज, गढ़वा, लातेहार, लोहरदगा, गुमला, सिमडेगा, रांची, खूंटी, चतरा, रामगढ़ और हजारीबाग में कुछ जगहों पर हल्की बारिश के बीच ओलावृष्टि को लेकर ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया गया। बता दें, राज्य के शेष भाग में मेघ गर्जन, वज्रपात के साथ बारिश के आसार हैं। मौसम केंद्र से मिली जानकारी के मुताबिक आसमान में बादल छाए रहने की वजह से रात के तापमान में सामान्य से तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस तक वृद्धि हुई। बता दें, आने वाले दिन में इसमें एक से दो डिग्री सेल्सियस की और बढ़ोतरी होगी। वहीं दिन के अधिकतम तापमान में कमी आई, इस कारण 15 जनवरी तक रात में ठंड का प्रभाव कम रहेगा। हिंदी को जेएसएससी परीक्षा में शामिल करने की मांग। राज्य के पूर्व मंत्री के एन त्रिपाठी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मांग की है कि राज्य स्तरीय भाषा के रूप में हिंदी को जेएसएससी परीक्षा में शामिल करे। सोमवार को उन्होंने मुख्यमंत्री को विश्व हिंदी दिवस की याद दिलाते हुए यह मांग की है। बता दें, पूर्व मंत्री ने कहा कि हिंदी राष्ट्रीय और राष्ट्रभाषा है। हमारे राज्य के सभी विद्यालयों में पढ़ाई हिंदी में ही होती है। प्रतियोगिता परीक्षाएं भी हिंदी में ही हो। यदि झारखंड के लोगों को अधिक से अधिक रोजगार में रखना हो तो डोमिसाइल पॉलिसी के तहत दूसरे राज्य के लोगों को रोक सकते हैं। इसके लिए राष्ट्रभाषा और मातृभाषा को कमजोर करने की कोई ज़रूरत नहीं। हिंदी को कमजोर करने से भारत की अखंडता एवं एकता कमजोर होगी एवं झारखंड की भी एकता की अखंडता कमजोर होगी। झारखंड के स्कूलों में जल्द शुरू होगी ऑनलाइन क्लासेस। झारखंड के सरकारी स्कूलों के छात्र छात्राओं के लिए फिर से ऑनलाइन कक्षाएं शुरू होगी। बता दें, ऑनलाइन कक्षा छठी से बारहवीं तक के लिए चलेगी, लेकिन मैट्रिक और इंटरमीडिएट के छात्र छात्राओं के लिए विशेष रूप से ऑनलाइन कक्षाएं चलेगी। इसके लिए सोमवार को स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग एसओपी जारी करने वाला था, जो मंगलवार को जारी किया जाएगा। बता दें, राज्य में पाँच अगस्त 2021 से नौवीं से बारहवीं की ऑफलाइन क्लास शुरू हुई थी, जबकि 24 सितंबर को छठी से आठवीं की स्कूलों में ऑफलाइन पढ़ाई शुरू की गई थी। इस दौरान इन कक्षाओं के लिए पूर्व में चल रही ऑनलाइन क्लास बंद कर दी गई थी। अब जब कोरोना संक्रमण के बढ़ने से बच्चों के लिए स्कूल बंद हो गए हैं और ऑफलाइन क्लास बंद हो गई तो ऑनलाइन क्लास शुरू होगी।
मकर संक्रांति पर मंदिर में भीड़ को लेकर डीसी ने तैयारियों का लिया जायजा। नौ वर्ष के बाद अब मकर संक्रांति पर बाबा बैद्यनाथ मंदिर में आने वाले संभावित भीड़ के मद्देनजर डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने तैयारियों का जायजा लिया है। बता दें, उन्होंने सभी संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिया कि श्रद्धालुओं की सुविधा, सुरक्षा व सुगम जलार्पण का पुख्ता इंतजाम करें। जो लोग भी बाबा मंदिर आएंगे बिना कोविड डबल डोज प्रमाण पत्र के प्रवेश नहीं कर पाएंगे, साथ ही बिना मास्क के भी प्रवेश नहीं मिलेगा। इसलिए सभी अधिकारी प्रमाण पत्र और मास्क जांच सख्ती से करेंगे ताकि जो भी श्रद्धालु आए और देवघर के लोग जो उनकी सेवा में रहे उन्हें कोविड के नए वेरिएंट से सुरक्षा मिल सके। बता दें, डीसी ने इस दौरान मंदिर में मौजूद पुरोहित समाज और श्रद्धालुओं को कोविड गाइडलाइन का अनुपालन कर इस संक्रमण से बचने की अपील भी की है। तीन दिन में डबल होगी संक्रमण दर, अगले सप्ताह से देश में पीक पर रहेगा कोरोना। सीएमई इंडिया की रिपोर्ट में कोरोना की संक्रमण दर में बढ़ोतरी होगी। पीक की अवधि फरवरी के अंत या मार्च के पहले सप्ताह तक रहेगी। इस निष्कर्ष पर सीएमई इंडिया की टीम पूरे देश में अध्ययन कर पहुंची है। बता दें, टीम की रिपोर्ट का संपादन धनबाद के प्रसिद्ध फिजिशियन डॉक्टर एन के सिंह ने किया है, जबकि इसमें सलाहकार के रूप में पद्मश्री डॉक्टर शंकर आर जोशी शामिल हैं। बता दें, टीम में डॉक्टर निशिंत कुमार, डॉक्टर चंद्रकांत टारके आदि शामिल हैं। रिपोर्ट को सीएमई के वेबसाइट पर जारी किया गया, जो 10 जनवरी तक 5 लाख से अधिक लोगों ने इस रिपोर्ट को देखा और हजारों ने शेयर भी किया है। कोविड का नया रूप ओमिक्रॉन तेजी से बढ़ रहा है। जो कोविड पॉजिटिव मिल रहे हैं, इसमें से नब्बे फीसदी लोग में ओमिक्रॉन के लक्षण हैं। झारखंड में दूर होगा बिजली संकट, 200 मेगावाट सौर ऊर्जा की आपूर्ति आरंभ। बिजली की किल्लत झेल रहे झारखंड के लिए खुशखबरी है। बता दें, राज्य को 200 मेगावाट सौर ऊर्जा की आपूर्ति आरंभ हो गई है। Solar energy corporation of India ने राज्य को यह आपूर्ति आरंभ की है। बता दें, सौर ऊर्जा गुजरात के एजून पावर द्वारा ली जा रही है। झारखंड बिजली वितरण निगम और सेकी के साथ दो वर्ष पूर्व से इसे समझौता हुआ था। समझौते के अनुसार सेकी झारखंड को 700 मेगावाट बिजली अगले 25 वर्षों के लिए अढ़ाई रुपये प्रति यूनिट की दर से उपलब्ध कराएगा। बिजली की आपूर्ति में पावर ग्रिड कॉरपोरेशन ने ट्रांसमिशन शुल्क माफ कर दिया है। इस प्रकार राज्य को 25 वर्षों तक ट्रांसमिशन शुल्क भी नहीं लगेगा। झारखंड सरकार के मंत्री मिथिलेश ठाकुर कोरोना संक्रमित। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के बाद अब पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर भी कोरोना संक्रमित हो गए हैं। बता दें, उन्होंने स्वयं ट्वीट कर जानकारी दी है।
इनमें कोरोना का हल्का लक्षण है तथा होम आइसोलेशन में है। बन्ना की तरह मिथिलेश ठाकुर भी दूसरे बार कोरोना संक्रमित हो गए। बता दें, भारतीय प्रशासनिक सेवा की पदाधिकारी सह प्राथमिक शिक्षा निदेशक किरण कुमारी पासी भी कोरोना से संक्रमित हो गई है। सचिवालय के कई अन्य पदाधिकारी के भी संक्रमित होने की बात कही जा रही है। इधर सोमवार को राज्य के विभिन्न जिलों में बड़ी संख्या में संक्रमित की पहचान हुई। हालाँकि रांची सहित कई जिलों से रिपोर्ट बाकी थी। बता दें, पूर्वी सिंहभूम में सोमवार को नौ सौ उनतीस संक्रमित की पहचान हुई। वहीं रामगढ़ में दो सौ बत्तीस, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ नवासी, दुमका एक सौ इक्यावन, हजारीबाग एक सौ उनतीस, पलामू एक सौ नौ संक्रमित मिले हैं। बच्चों में पढ़ने की आदत विकसित करने के लिए पुस्तकें लेकर आएगी मोबाइल बैंक। बच्चों में पुस्तकें पढ़ने की आदत डालने को लेकर भारत सरकार द्वारा एक जनवरी से शुरू किए गए पढ़े भारत अभियान में अब मोबाइल वैन के माध्यम से बच्चों के बीच विभिन्न प्रकार की पुस्तकें पहुंचाई जाएगी। इस संबंध में मंगलवार को सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों व जिला शिक्षा अधीक्षकों को दिशा निर्देश जारी कर दिया जाएगा। बता दें, प्रत्येक जिले में ऐसा एक एक मोबाइल वैन संचालित होगा। एसपीडी कोरोना पॉजिटिव, आज जारी होगा स्कूलों के लिए एसओपी। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद की राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी कोरोना संक्रमित हो गई है। वे अपने आवास पर आइसोलेट है। इस वजह से सोमवार को सरकारी स्कूलों के लिए एसओपी जारी नहीं हो सका। बता दें, जेईपीसी ने एसओपी की फ़ाइल एसपीडी किरण कुमारी पासी के आवास पर भेज दी है। उनके हस्ताक्षर होने के बाद मंगलवार को इसकी अधिसूचना जारी कर दी जाएगी। झारखंड में रविवार को चौंतीस सौ चौवालीस नए केस मिले, जबकि बारह सौ आठ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में रविवार के आंकड़े के अनुसार कुल संक्रमितों की संख्या तेईस हजार तीन सौ इकतीस है। भारत में एक लाख छप्पन हजार चार सौ ग्यारह नए केस मिले, जबकि सड़सठ हजार आठ सौ संतानवे मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या आठ लाख सत्रह हजार दो सौ तिहत्तर है। कोरोना की ताज़ा अपडेट के लिए शाम पाँच बजे का वीडियो देखना ना भूले। झामुमो अध्यक्ष शिबू सोरेन का अठहत्तरवां जन्मदिवस आज। झामुमो के अध्यक्ष व राज्यसभा सांसद शिबू सोरेन का अठहत्तरवां जन्मदिवस मंगलवार को प्रेरणा दिवस के रूप में सादगी के साथ कोविड प्रोटोकॉल का अनुपालन करते हुए मनाया जाएगा। बता दें, महामारी के कारण समारोह का आयोजन नहीं किया जा रहा है। पार्टी के वरिष्ठ नेता सुप्रियो भट्टाचार्य के मुताबिक कार्यकर्ता और समर्थकों को भीड़ नहीं लगाने का निर्देश दिया गया है। गुरु जी के आवास पर समर्थकों कार्यकर्ताओं की भीड़ नहीं जुटेगी। झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ताओं को निर्देश दिया गया है कि वे अपने जिले में कोविड गाइडलाइन के तहत जन्म दिवस मनाएँ। सभी जिला अध्यक्ष और सचिव को कहा गया है कि वे इसका ख्याल रखें, भीड़ से परहेज करें और गरीबों के बीच कंबल, दवाएँ और अनाज का वितरण करें।
किसान पाठशाला में खेती का ककहरा पढ़ेंगे किसान। राज्य में समेकित बिरसा विकास योजना के अंतर्गत कृषक पाठशाला और बिरसा ग्राम विकसित करने की योजना पर राज्य सरकार ने काम शुरू कर दिया है। पहले चरण में सत्रह कृषक पाठशाला राज्य के विभिन्न कृषि प्रक्षेत्रों में विकसित की जाएगी। बता दें, अगले तीन वर्षों में चरणबद्ध तरीके से सौ कृषक पाठशाला विकसित करने की योजना है। हर कृषक पाठशाला में तीन से पाँच बिरसा गाँव को आच्छादित किया जाएगा। सरकार ने यह कदम कृषि क्षेत्र में फ़सल उत्पादन और उत्पादकता को बढ़ाने के साथ उन्नत कृषि प्रौद्योगिकी को प्रदर्शित करने के लिए बढ़ाया है। रांची के आईएचएम पहुँचे विधायक बंधु तिर्की। रांची ज़िले के मांडर विधानसभा से विधायक एवं पूर्व कैबिनेट मंत्री बंधु तिर्की सोमवार को आईएचएम रांची पहुँचे। बता दें, आईआईटीटीएम की शुरुआत होने से पर्यटन के क्षेत्र में रोज़गार के अवसर बढ़ेंगे। इस दौरान बॉम्बे में हेल्थ रिसोर्स विकसित करने पर चर्चा की गई। बता दें, आईआईटीटीएम में ग्रेजुएशन एवं पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री मिलेगी। इससे पर्यटक मार्गदर्शक, यात्रा एजेंट एवं अन्य रोज़गार के रास्ते खुलेंगे। इसके अलावा बॉम्बे में स्वास्थ्य केंद्र को झारखंड संस्कृति स्वास्थ्य प्रणाली को बढ़ावा देने के लिए आरोग्य श्रम के रूप में विकसित करने पर मंत्रालय की गई। पीएम मोदी की सुरक्षा में चूक मामले को लेकर बीजेपी ने मानव श्रृंखला बनाया है। पंजाब की कांग्रेस सरकार द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सुरक्षा में हुई चूक के मामले को लेकर भारतीय जनता पार्टी के नेता और कार्यकर्ताओं ने रांची के हरमू चौक से लेकर अरगोड़ा चौक तक मानव श्रृंखला बनाकर विरोध जताया। इस मानव श्रृंखला में पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी और रघुवर दास के अलावा सांसद, विधायक, पूर्व मंत्री समेत काफ़ी संख्या में पार्टी कार्यकर्ता उपस्थित थे। इस दौरान मौके पर पूर्व सीएम रघुवर दास ने कहा कि पंजाब की कांग्रेस सरकार की यह सोची समझी रणनीति थी। इस रणनीति को अब पंजाब की जनता समझ चुकी है। साठ प्लस समेत अन्य के लिए शुरू हुआ बूस्टर डोज। साठ वर्ष के ऊपर के लोगों को बूस्टर डोज की शुरुआत करते हुए गुमला डीसी शिशिर कुमार सिन्हा एवं डीडीसी कर्ण सत्यार्थी ने संयुक्त रूप से सदर अस्पताल परिसर में कार्यक्रम का शुभारंभ किया। इस मौके पर डीसी श्री सिन्हा ने कहा कि आज से शुरू हुआ प्रीकोस्ट डोज टीकाकरण कार्यक्रम के तहत ज़िले के लगभग चौदह हज़ार स्वास्थ्य कर्मियों, फ्रंटलाइन कर्मियों एवं लगभग बीस हज़ार कोमोबिड वाले साठ वर्ष से अधिक आयु वर्ग के व्यक्तियों को कोरोना के अतिरिक्त डोज प्री कोस्ट डोज के रूप में दिया जाना है। वंदना और सोहराई पर्व को लेकर तैयारी में जुटा आदिवासी समाज। महापर्व वंदना और सोहराई की तैयारी को लेकर आदिवासी समुदाय जुट गए हैं। बता दें, देवघर जिला अंतर्गत मधुपुर प्रखंड क्षेत्र के विभिन्न आदिवासी गाँवों में इसकी तैयारी जोरों पर है। सोहराई और वंदना को लेकर महिलाएँ अपने अपने घरों को आकर्षक रंग रोंग के साथ साथ साफ़ सफ़ाई में जुट गए हैं। यह पर्व हर साल आदिवासी समुदाय के लोगों द्वारा जाहेर थाना में पूजा अर्चना कर किया जाता है। बता दें, दूसरे दिन बरद खूंटा पूजा किया जाता है। वहीं तीसरे दिन खूंटे गए बैल को ढोल नगाड़े के साथ पूजा अर्चना के बाद खोला जाता है। इसके बाद पारंपरिक नृत्य, आदिवासी परिधान और मांदर की थाप पर नृत्य किया जाता है। साहेबगंज में डॉल्फिन अभ्यारण्य बनाया जाएगा। झारखंड के साहेबगंज जिले के तिरासी पॉइंट पाँच किलोमीटर क्षेत्र में मां गंगा विराजमान हैं। बता दें, गंगा में पाए जाने वाले जलीय जीवों को संरक्षण के लिए जिला प्रशासन व वन विभाग सजग है। गंगा की गाय कही जाने वाली डॉल्फिन को सुरक्षित व संरक्षित करने के लिए गंगा क्षेत्र में जल्द ही डॉल्फिन अभ्यारण्य बनाया जाएगा। इसके लिए वन विभाग व जिला प्रशासन ने प्रस्ताव व सभी रिपोर्ट सरकार को भेज दिया है। डॉल्फिन अभ्यारण्य बनाने का मामला सरकार के स्तर पर पेंडिंग है। सशस्त्र पुलिस प्रशिक्षण केंद्र के एसपी सहित इक्कीस पुलिसकर्मी पॉजिटिव। पुलिस प्रशिक्षण केंद्र के एसपी सहित इक्कीस पुलिसकर्मी पॉजिटिव मिले हैं। बता दें, झारखंड सशस्त्र पुलिस प्रशिक्षण केंद्र पदमा में कोरोना के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए पुलिसकर्मियों का प्रशिक्षण बंद कर दिया गया है। संस्था के एसपी किशोर कौशल पूरे परिवार सहित इक्कीस पुलिसकर्मी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। एसपी पदमा आवास में ही होम क्वारंटीन में रहकर इलाज करा रहे हैं। तीसरी लहर रोकने के लिए झारखंड में 15 जनवरी के बाद लग सकता है लॉकडाउन। झारखंड के पाँच जिलों में इस समय कोरोना संक्रमण दर 10 प्रतिशत से अधिक हो गया है। बता दें, इन जिलों में रांची, लातेहार, रामगढ़, कोडरमा तथा देवघर शामिल है। देश के सौ जिलों में जितनी संक्रमण दर है उसमें झारखंड के ये पाँच जिले भी शामिल हैं। बता दें, झारखंड के उन्नीस जिले की हालत भी कोई अच्छी नहीं है, वहां भी कोरोना विस्फोट जारी है। आलम यह है कि हर दिन झारखंड में लोग कोरोना से मरने लगे हैं। मुख्यमंत्री का आवास, स्वास्थ्य मंत्री, सांसद, विधायक, डॉक्टर, सरकारी कर्मचारी, प्राइवेट कर्मचारी, सब जगह कोरोना ने कब्जा जमा लिया है। बता दें, नए कोरोना मरीजों की संख्या बढ़कर पच्चीस हजार के भी पार चली गई है। चूँकि यह रफ्तार तेजी से बढ़ती जा रही है, हर दिन इसमें गुणात्मक वृद्धि होती जा रही है। सीएनटी एक्ट के खिलाफ जमीन की खरीद बिक्री पर कार्रवाई शुरू। सीएनटी एक्ट का उल्लंघन कर जमीन की खरीद बिक्री के मामले में चार अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी गई है। रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने रांची के तत्कालीन जिला अवर निबंधन राहुल कुमार चौबे, संतोष कुमार, सिल्ली के अंचल अधिकारी राकेश भूषण सिंह और सिल्ली के बीडीओ पवन आशीष लकड़ा के खिलाफ आरोप पत्र गठन कर दिया है। प्रमंडलीय आयुक्त नितिन मदन कुलकर्णी द्वारा प्राप्त निर्देश के बाद सिल्ली अंचल में छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 के उल्लंघन को लेकर जांच में दोषी पाए गए पदाधिकारियों के खिलाफ प्रपत्र क का गठन कर विभाग को प्रस्ताव भेज दिया गया है। साथ ही और राजपत्रित कर्मियों के विरुद्ध जिला स्तर पर कार्रवाई शुरू कर दी गई है। धन्यवाद। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए झारखंड में संपूर्ण लॉकडाउन लगना चाहिए या नहीं, हमें आप कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.